यह दूसरे जो ड्रैकिनर्स होते हैं वो किस तरीके से आपके ब्लैंकेट्स को वाश करते हैं वो दिखाए दिया जा रहा है वह किसी भी पानी में आपके बलंकेट को डालके उसको वाश करते हैं एक बार आपका बलंकेट धूल जागा उसी पानी में किसी दूसरे का बलंकेट व Tradicated धोने के लिए प्लाओं का अस्थथिमाल करते हैं क्योंकि की बलंकेट भार ही होता है और वो हाथों से इसको उठानी पाते हैं यह जो है यह लॉंडरिकिंग का प्रोसेस हैं हम सबसे पहले आपको ब्लैंकेट को जाड़ते हैं दस्ट करते हैं उसको पूरा उसके बाद हम उसको मशीन में डाल देते हैं वाशर के अंदर ताकि अब स्कूर में यह खुड्रिया जा सके इस प्रोसेस को आप खुडी आखों के सामने देख सकते जाएं इस यह यह ब्लैंकेट अभी वाश हो रहा है अब इसमें डिटर्जन डाला जाता है यह जो डिटर्जन होता है यह specially blankets के लिए ही बनाया जाता है तक जिसे blanket soft रहता है और जम-free रहता है यह blanket अभी wash हो रहा है अब आद खुद भी वेट के देख सकते हैं इस वाइस को यह blanket अभी wash हो चुका है अब हम लोग ज्यादा देर वेट नहीं करते हैं और सीधा यहां से निकालके आपका blanket ड्रायर में डाल देते हैं क्योंकि हम लोग ड्रायर में सुखाते हैं और यह heat में सुखता है तो यह जो blanket है यह पूरी तरीके से 100% germs or virus free हो जाता है क्योंकि हम लोग एक बारी में एक ही blanket दोते हैं तो आपको यह भी कोई tension नहीं है कि किसी और का कुछ mix हो जाएगा या उसी और के कपड़े से कोई जर्म उसमें आ जाएगा एक बार जब blanket dry हो जाता है तो हम लोग आपके blanket को बाहर निकालके immediately उसको pack कर देते हैं ताकि किसी भी तरीके germs या कोई भी चीज़ को जूना सके या उसमें लगे न एक बार यह pack हो जाता है हम इसकी tagging करके इसको अलग रख देते हैं इस पूरे process में आपका जो blanket है बिल्कुल clean soft हो जाता है आप पुरी तरीके से यह हम पर ट्रस्क कर सकते हैं कि आपके blanket के अच्छे हातों में गया है और ट्रस्वर्थी है जो washing process है तो यही फर्क होता है हमारी washing में और एक नॉर्मल जो ड्रैकन होता है उसकी washing में थैंक्यू थैंक्यू